पारस बोले गर्ल अप्रेंड ने जबरन बनवाया टाटू सामने आया एक ट्रेस का रियेक्शन बिग बॉस तेरह में पारस चाबड़ा काफी एंटर अटेन कर रहे हैं वहीं शो के बाहर उनके गर्ल अप्रेंड आकांग शापकुरी भी काफी एक्टेव हैं वह पूरी तरह से बिग बॉस को पॉलो कर रही है और रियेक्श भी कर रही है वह बिग बॉस वीकेंड का वार में भी पहुंची थी वीकेंड का वार में उन्होंने बताया था कि पारस ने अपने हाथ की कलाई पर उनके नाम का टाटू बनवाया हुआ है और मैंने पारस के नाम का अपने हाथ पर टाटू बनवाया है लेकिन शो में पारस ने ये कहा कि ये टाटू आकांग्षा ने जबरदस्ती बनवाया था जब पारस की गरले प्रेंट से अकांग्षा से इस बारे में बातचीत की गई तो उन्होंने कुछ भी कहने से मना कर दिया क्या कहा अकांग्षा ने? स्पोट बॉयक की खबर के मताबिक आकशांका ने कहा इस समय मैं बात करने के लिए सही प्रेंग में नहीं हूँ मैं पारस के घर से बाहर आने का इंतजार कर रही हूँ टाटू पर क्या बोले पारस? बता दे कि घर में वाइल कार्ड कंटे स्टेंट के तोड़ पर गर में आए अरहान खान पारस से उनके और अकांग्षा के रिलेशनशिप के बारे में बात की अर्वान पारस से उनके हाथ पर बने अकांग्षा के नाम के टाटू के बारे में भी पूछते हैं इस पर पारस कहते हैं कि अकांग्षा ने उनके नाम का टाटू अपने हाथ पर बनवाया था इसके बाद अकांग्षा चाहती थी कि वो भी उनके नाम का टाटू बनवाए पारस ने कहा कि अकांग्षा के जबरदस्ती करने पर ही उन्होंने उनके नाम का टाटू अपनी कलाई पर बनवाया